चाहे आईआईटी का है, चाहे नीट का है, चाहे कोई भी एंट्रेंस एग्जाम है, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम, उनमें ना एक फाइट रहती है रैंक वन टू थ्री, मतलब आपको पहाड़ी की पीक पे चढ़ना ही पड़ेगा, नहीं तो कामयाबी नहीं होंगे आप, अगर आपका टॉप रैंक नहीं आएगा। तो आप ना एक एक कॉम्पिटिटिव माहौल में बहुत ज़्यादा घुस जाते हैं, राइट। उसमें से कुछ निकल पाते हैं, कुछ नहीं निकल पाते हैं। वेयर एज इन एक्चुरियल मेरे बच्चों, ये इकलौता ऐसा प्रोफेशन है जहां पर आप अपनी खुद की पेस से चल सकते हैं, जहां पर रैंक वन टू थ्री नहीं आता है। आपको जैसे जितने एग्जाम पास करने हैं आपके हाथ में है, और आपका कोई कंपटीशन नहीं है कि मुझे इतना जल्दी करना है, इतना देर में करना है। तो ये बड़ी खूबसूरत बात है स्पोर्ट्स के साथ कि मतलब you unnecessarily आप अपने आप को बहुत प्रेशराइज नहीं करते हैं कि मुझे ये करना ही करना है, तो आप अपनी पेस से ग्रो कर सकते हैं। तो इसीलिए हमने कहा कि भाई आप कोई भी सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं। अब जैसे जिन बच्चों ने सी एस वन का एग्जाम दिया है, सी एस वन में उन्होंने स्टैटिस्टिक्स पढ़ा है, आर पढ़ा है, राइट, उसी के ऊपर है ये पेपर। लेकिन हाँ, सी एस वन का सारा बेसिक कंसेप्ट इसमें यूज होता है, आर की प्रैक्टिस आपकी है। लेकिन मैंने खुद ही देखा है, जैसे मेरे बैच में, पिछले वाले बैच में बच्चे थे जो सी एस वन के बाद सी एम वन जिन बच्चों ने किया था, कर लिया, अच्छी बात है, सी एम वन पास भी कर लिया उन बच्चों ने। लेकिन जब वो सी एस टू करने आए ना, तो ब्लैंक थे कि ये डिस्ट्रीब्यूशन क्या है सर, याद ही नहीं है, फंक्शंस भी याद कराओ उनको, मतलब उनको सब कुछ दोबारा से, मतलब एक तरह से लगा लो उनको एक महीना तो एडजस्ट करने में लग गया क्लास में, क्लास के हिसाब से एक महीना पूरा एडजस्ट करने में लग गया। तो ये थोड़ा सा फर्क आता है। और इस सेशन जो अप्रैल वाला अटेम्प्ट होता है, हमारे को टाइम काफी मिल जाता है इसके लिए। भाई अगर आप ये देखें, आप अक्टूबर नवंबर दिसंबर तो ये मिल गया, और जनवरी में छह महीने मिल जाते हैं आराम से। तो ये सेशन एक अच्छा सेशन है सी एस टू जैसे बड़े पेपर को तसल्ली पूर्वक करने से, जबकि पिछले सेशन में अगर मैं देखूं तो तीन महीने साढ़े तीन महीने ही मुश्किल से मिलते हैं, और उसमें बच्चे को एक महीना रिकैप करने के लिए लगता है। तो ये थोड़ा सा ड्रॉबैक और एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। पर सी एस टू की एक खास बात है बेटा, आपसे अगर आपको पेंशन कंपनीज है, पेंशन रिटायरमेंट बेनिफिट कंपनीज है, ये रिटायरमेंट बेनिफिट की जॉब्स है, तो उन जॉब्स में जाना है तो they ask for C M one. लेकिन उन जॉब्स का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज क्या है कि उनका एक्सपीरियंस लाइफ में या जनरल में या कंसल्टेंसीज में काउंट नहीं होता है। वो एक केपीओ जैसा काम है, नॉलेज प्रोसेसिंग एंड आउटसोर्सिंग, क्योंकि बहुत सारे कंट्रीज में ऐसा है कि पेंशन रिटायरमेंट बेनिफिट्स है ही, हमारे इंडिया में भी इतना नहीं है, बाहरों में है, तो हम सारा काम उनके लिए आउटसोर्स करके देते हैं। तो उनको वैसे बच्चे चाहिए होते हैं जिनके एक दो पेपर क्लियर है और वो दो साल का बॉन्ड भराते हैं, लगभग साढ़े छः सात आठ लाख ऐसे पैकेज देते हैं आपको वो। तो मेरी इच्छा ही रहती है कि आ, आ, कम से कम कोशिश करे बच्चा उस जॉब में जाने के लिए।
ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करे बच्चा ऐसी कंपनी जो कंसल्टेंसीज हैं, जनरल इंश्योरेंस है या लाइफ है, सबसे ज़्यादा पैसा तो कंसल्ट उसमें जनरल इंश्योरेंस में, क्योंकि जनरल इंश्योरेंस बड़ा प्रोडक्ट है, बहुत बड़ा। तो जनरल इंश्योरेंस में सबसे ज़्यादा पैसा है, सबसे ज़्यादा ग्रोथ है आपकी। लाइफ में थोड़ी सी कम है उससे, लेकिन लाइफ एक बहुत कूल हाउस है। मतलब अगर आपको अपनी पढ़ाई करनी है पूरी और लाइफ ज्वाइन कर लो तो लाइफ में है कि आपको टाइम मिल जाता है, आप अपने पेपर पास कर पाते हैं और अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाते हैं। बट वेयर is in pension, आपकी लास्ट प्रेफरेंस होनी चाहिए पेंशन। भाई चलो ठीक है, मेरा मुश्किल से एक पेपर पास हुआ है, मुश्किल से दो पेपर पास हुए हैं और मुझे अब जॉब चाहिए चाहिए, ऐसा है तो फिर तो आपको सारी जॉब अच्छी है उसके अंदर। आप समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? लेकिन हाँ, एक एडवांटेज और है, जिन स्टूडेंट्स ने CS वन एग्जाम पास किया, कोर स्टैटिस्टिक्स वन एक्चुरियल का, वो ये मत समझे कि हम एक्चुरियल में ही आ गए हैं सिर्फ। नहीं नहीं, आप लोग अभी भी data science, A I, M L, इन सब फील्ड में जा सकते हैं, क्योंकि इन सब के लिए भी बेस स्टैटिस्टिक्स ही है। तो आपके जैसे कोई computer science कोर्स कर रहा है तो वो जा सकता है इस फील्ड में भी। तो मैंने कहा ना, हनुमान जी की एक फोटो बनाओ तो उनमें बहुत सारी शक्तियां हैं, तो उनको सारी शक्तियां याद दिलानी पड़ती हैं। तो वो सारी शक्तियां एक स्टैटिस्टिक्स के स्टूडेंट में होती हैं। Statistics is the new mathematics, तो मैथमेटिक्स का नया नाम स्टैटिस्टिक्स ही है बेटा। तो I really wish कि आप सब लोग स्टैटिस्टिक्स का बेस अच्छा बनाएं, क्योंकि उसके साथ आपकी ज़्यादा ग्रोथ है। As a statistician, as a statistical analyst, as a data analyst, as an actual analyst, right, ये सारी जॉब्स के अंदर आपको बहुत ज़्यादा ग्रोथ मिलती है। ठीक है बेटा, तो आप कर तो कोई भी पेपर सकते हैं। अच्छा, now when coming to the CS two examination, CS two, uh, मुश्किल भी नहीं है, मतलब, uh, as compare to if you see CS one ना, आपको CS वन जब CS टू पढ़ोगे तो लगेगा बच्चों जैसा भी पढ़ता CS वन, तो बहुत छोटा सा है, लिमिटेड सा कोर्स है उसका, लिमिटेड सा और बहुत पैटर्न वाला है। वेर एज इन CS टू में ऐसा कोई पैटर्न नहीं है। आपको लगेगा जब एग्जाम दोगे ना, आपको लगेगा CS टू का एग्जाम दे रहे हो, लेकिन जब एग्जाम का क्वेश्चन पेपर आएगा आपको लगेगा ये तो क्वेश्चन CS वन में ही पूछे जा सकते हैं, ये क्वेश्चन तो CS वन में भी पूछे जा सकते हैं, CS टू में पूछे, मतलब जनरल क्वेश्चंस बहुत होते हैं। तो they want to really test your general knowledge also कि स्टैटिस्टिक्स के बारे में आपकी नॉलेज कैसी है। जैसे इस बार भी दो क्वेश्चन ऐसे थे CS टू के एग्जाम में, दे वर जनरल क्वेश्चंस, कोई बेस थ्योरम पे था, कोई बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन पे था, वो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस थे। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि CS टू के कॉन्सेप्ट्स में से ही वो बहुत घुमाएं आपको, ऐसा जरूरी नहीं है, right. Overall, this paper is entirely divided into, uh, five sections. Section 1 को हम बोलते हैं, uh, loss distribution, loss distribution, reinsurance, reinsurance, risk model 1, and 2. This is one section. Section 2, it is, say we can call it as time series. और ऑर्डर भी मैं जो बता रहा हूँ बिल्कुल सही बता रहा हूँ आपको इसका पढ़ने का। Time series 1 and 2. Then we have section 3. Section 3 is chapter 1 to chapter 5, which is majorly Markov. Markov. Then we have section 4. Section 4 is survival models. This also have chapter 6 to say chapter 10 तक इसमें आता है। And section 5 is the new chapters जो आपके कोर्स में आए, like cupolas, machine learning and so on. ये नए चैप्टर्स जो हैं इसके अंदर आ जाते हैं सारे। तो ये लगा लो यहां से सारा कोर्स आता है आपका एग्जाम में। सबसे पहले एक एक क्वेश्चन तो ले लो, आप उठा लो। सबसे एक एक क्वेश्चन तो उठा लिए तो मतलब आपके 5 क्वेश्चन तो पक्के हो गए। अब कोई टॉपिक ऐसे भी है जिनमें से दो दो क्वेश्चन भी है, जैसे इस बार इस टॉपिक में से 2 क्वेश्चन थे, इसमें से एक ही था, इसमें से 2 थे, इसमें से एक था और इसमें से भी एक था, राइट। तो इस तरह से क्वेश्चंस थे आपके वो। तो ये 5 टॉपिक है, 5 क्वेश्चन तो आपके चाहे प्रैक्टिकल है चाहे थ्योरी है उसके हिसाब से आएंगे ही आएंगे। अब सबसे पहला सेक्शन मैंने ये क्यों रखा, it is about insurance and reinsurance, क्योंकि CS टू जो एग्जाम है बच्चों, CS two exam is more about insurance, ठीक है, less about, uh, uh, life and general के कॉन्सेप्ट्स हैं उसके अंदर, पर बहुत कम है, more about insurance and reinsurance. तो सबसे पहले आपको इंश्योरेंस समझाते हैं इसमें कि क्या होता है इंश्योरेंस। फिर आपको स्टोकास्टिक प्रोसेस सिखाते हैं, टाइम के हिसाब से चेंज करता है, क्योंकि टाइम की इंपॉर्टेंस यहाँ भी पता चलती है हमारे को। तो यहाँ पर जो मिक्सिंग आती है सारी इंश्योरेंस की और टाइम की मिक्सिंग आती है इन दोनों की। फिर ये सर्वाइवल, ये वाला जो टॉपिक है, this is linked with C T five और C M one, C M one paper के साथ लिंक है ये वाला टॉपिक। सी एम वन में जो हम यहाँ फॉर्मूले डिराइव करते हैं, कुछ भी करते हैं, वहाँ सी एम वन के अंदर डायरेक्ट अप्लाई करते हैं फॉर्मूलेस। और ये नए चैप्टर्स हैं, आजकल दबदबा इन पे ज़्यादा बना हुआ है। मेरा भी मन कर रहा था कि, अ, मैं कुछ टॉ-, टॉपिक्स को, चैप्टर्स को यूट्यूब पे फ्री डालूं बच्चों के लिए कि भाई देखो नए चैप्टर्स पढ़ने में बच्चों को दिक्कत आ रही है, तो इस बार जरूर डाल दूंगा, इस बार लाइव क्लास के डाल दूंगा मैं इस बार। तो आपको अच्छा एक और खास बात है, CS टू पेपर में बच्चा सी एस वन से ज़्यादा रिलैक्स होता है। उसका रीज़न क्या है, सी एस वन में one chapter is build over the other. आपको चैप्टर 1 आता है तो ही 2 आएगा, 2 आता है तो ही 3 4 5 आएगा, तो 6 आता है तभी ऐसे होगा। वेर एज इन सी एस टू ऐसा नहीं है। जैसे कि मान लो आपने भी स्टार्ट किया, आपने ये टॉपिक कंप्लीट कर लिया, आप यहाँ से, बच्चे यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं अपनी क्लासेस, बच्चे यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं अपनी क्लासेस, बच्चे यहाँ से भी स्टार्ट, इन तीनों में से कहीं से भी क्लास स्टार्ट कर सकते हैं बच्चे अपनी। तो करते भी हैं बच्चे, रिलैक्स रहते हैं शुरू में थोड़ा सा, मैंने देखा जब तक रिजल्ट नहीं आता, तो जब तक रिजल्ट नहीं आता ये दो टॉपिक पूरे हो चुके होते हैं, फिर वो यहाँ से पढ़ना शुरू करते हैं, फिर वो वीडियो देखते हैं पीछे, राइट। ये इस तरह की प्रैक्टिसेस बच्चे करते हैं। फिर लास्ट में जाकर के जब एग्जाम आता है, इंडिया वाला एग्जाम, तो क्योंकि अभी ये वाला एग्जाम भी ओपन बुक है, तो ओपन बुक है तो एटलीस्ट आपके नोट्स जो होते हैं सामने रखे होते हैं, आपको हेल्प मिल जाती है काफ़ी सारी। ये थोड़ा सा एडवांटेज है लास्ट टाइम, इसके बाद ऐसा नहीं होगा यूके के लिए। बाकी इंडियन स्टूडेंट जो है उनका तो पेपर पेन एग्जाम है, तो उनको तो इसमें से इस तरह से प्रिपेयर करना पड़ता है, बहुत मुश्किल नहीं है, ये मैं आपको क्लियरली कह रहा हूँ। जबकि CS टू पेपर को मुश्किल इसलिए बोला जाता है बच्चों से क्लियर नहीं होता। रीज़न क्यों नहीं होता? इसका सबसे बड़ा कारण है कि हमारे पास कॉमर्स के बच्चे ज़्यादा होते हैं, तो कॉमर्स के बच्चों का स्टैटिस्टिक्स उस लेवल पे हाई नहीं होता है, तो, तो हाई करना पड़ता है हमारे को। ये सबसे बड़ा कारण है कि बच्चे बोलते हैं CS टू बहुत टफ है, एक बार में नहीं होगा, दो बार में नहीं होगा। लेकिन कोई स्टैट्स का, इकोनॉमिक्स का या मैथ्स का बच्चा है, उसने स्टैट्स कूट कूट के भरी होती है, तो वो बच्चे को पहली बार में क्लियर हो जाता है। इसका मेजरली दिक्कत यहाँ बीकॉम वाले बच्चों को ही ज़्यादा आती है। और बीकॉम वाले बच्चे जब सी एम वन पढ़ते हैं ना सर, तो बहुत ही आसान पेपर है, मज़ा आ गया पढ़ के, क्योंकि वो उनके लायक होता है, राइट। ये पर लेकिन सी एम वन मैंने आपको फिर बताया कि ज़्यादातर कंपनीज में डिमांड होती है पेंशन रिटायरमेंट बेनिफिट स्कीम्स, तो आपको जॉब्स में आएंगे रिटायरमेंट बेनिफिट स्कीम्स की प्लेसमेंट्स हैं, तो वो पेंशन की काम है वो सारा सारा, ठीक है। तो इस तरह से पेपर डिवाइडेड है, आपके पास पूरे लगभग छः महीने हैं। अगर आप आराम आराम से भी तरीके से भी चलें करते हुए तो बहुत आराम से कर सकते हैं। आपका सारा का सारा फोकस स्टडी मटेरियल पे होना चाहिए। स्टडी मटेरियल आपको मैं बता देता हूं, स्टडी मटेरियल में जो पीछे प्रैक्टिस क्वेश्चंस होते हैं वो करने बहुत जरूरी हैं। प्रैक्टिस क्वेश्चंस, रिवीजन नोट्स की यहां कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है। Revision notes are least important here. Previous year questions ये मैं कराता हूं, क्लास के अंदर ही कराऊंगा आपको ये। तो आपको मतलब स्टडी मटेरियल पे फोकस करना है, रिवीजन नोट्स पे फोकस नहीं करना। क्यों नहीं करना है रिवीजन नोट्स पे फोकस? कारण है उसका, क्योंकि रिवीजन नोट्स जो हमारे पास दिए हुए हैं वो 2019 तक के हैं बच्चों, और 2019 तक ये ऑफलाइन एग्जाम होता था, तो उसमें सॉल्विंग और प्रूफिंग बहुत आती थी। जब से ये ऑनलाइन एग्जाम हुआ है इसमें सॉल्विंग और प्रूफिंग बहुत ज़्यादा नहीं आ सकती, क्योंकि इतना सारा बच्चा टाइप ही नहीं कर पाता। तो प्रॉब्लम ये है। अब अब आते हैं थोड़े से इंटेलिजेंट क्वेश्चंस, स्मार्ट क्वेश्चंस आते हैं अब। तो थोड़ा सा रिवीजन नोट्स पे हमारा फोकस सबसे कम रहेगा, सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा स्टडी मटेरियल और उसके पीछे के क्वेश्चंस, और सेकंड फोकस रहेगा प्रीवियस ईयर या मेरे असाइनमेंट्स। असाइनमेंट्स में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अलग कर रखे हैं मैंने, जो भी 2000 मेरे असाइनमेंट्स में जो क्वेश्चंस हैं वो 2020 से लेके 2023 के तक के सारे क्वेश्चंस हैं।
India and UK both, India and UK both दोनों के हैं, 2020 से लेकर 2023 तक के, और वो सभी चैप्टर वाइज सेग्रीगेट कर रखा है। और असाइनमेंट्स ऐसे हैं कि उनका आंसर भी उस चैप्टर के साथ ही है, ताकि आपको बार-बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को पलटना ना पड़े। सिर्फ आप अपने पास असाइनमेंट सेव करके रखें। असाइनमेंट में जैसे चैप्टर हमने किया लॉस डिस्ट्रीब्यूशन, तो लॉस डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चंस उसमें आ जाएंगे सारे आपके पास, उसमें सॉल्यूशन भी आ जाएगा, जो आपको उन्होंने सॉल्यूशन दे रखा है, जो हम सॉल्यूशन करेंगे वो भी आ जाएगा आपके पास। तो ये इस तरह से ईजी हो जाएगा थोड़ा सा पढ़ना इसको, राइट। तो ये सारा प्रिपरेशन टेक्निक है इसकी, मुश्किल नहीं है, लेकिन हाँ I promise कि इस बार आर की क्लासेस ऑफलाइन होंगी आपकी, और ऑफलाइन क्लासेस ही आर की कराएंगे। लास्ट टाइम शुभम ने बच्चों की बहुत हेल्प की, कोशिश किया कि आर बच्चों के लिए बहुत ईजी हो जाए, and we have all praises and thanks to Shubham. और उसने बेचारे ने एफर्ट किए बहुत सारे, लेकिन उसको भी उसको फ़ायदा हुआ होगा। कभी भी आप नॉलेज शेयर करते हैं तो नॉलेज बढ़ती है, कम नहीं होती शुभम। क्यों शुभम? नॉलेज शेयर करते हैं तो बढ़ती ही है, राइट। और अच्छी बात है, थोड़ा सा खुद इंडिपेंडेंट हो जाता है बच्चा, थोड़ी इनकम डेवलप हो जाती है, ये भी चीज़ें अच्छी हैं उसकी, है ना। देखो आपके जैसे स्टूडेंट ही है Shubham, how he has taken initiative to help you out, क्योंकि सर थोड़ा सा लास्ट मोमेंट पर उनका ट्रांसफर हो गया तो वो चले गए थे, तो I have requested some other faculty to come for CS two specially, right. They are, they are specialize in R. चलिए जी, और आपको कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं बेटा, इसमें कोई भी क्वेरी है तो अभी आपकी। ठीक है, शुरू करें आगे। हाँ। आप जैसे वीकेंड पे हैं हम लोग सारे सारे, अगर आपको वीकडे इवनिंग पे सूट करता है तो I don't mind. College के बाद आपका कॉलेज कौन सा है वानी? आपका बेटा पीछे? अच्छा, वीकडे इवनिंग तो शूट नहीं करेगा ना, सैटरडे संडे सूट करेगा यहाँ पर, सैटरडे संडे ना? हाँ ठीक है, सैटरडे संडे फर्स्ट बैच आपका ही होगा, लेकिन सबसे पहला आपका, ठीक। तो let's start with the chapter called loss distribution. कुछ नहीं, ये CS वन का रिवीजन है। It's a revision of CS one chapter one and two, distributions and MGF का रिवीजन है ये बेसिकली, ठीक है। देखिए हमारे लॉस फंक्शंस क्या हो सकते हैं। तो सबसे पहले आपने पढ़ा था यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म इकलौता डिस्ट्रीब्यूशन है जो डिस्क्रीट भी है कॉन्टिन्यूस भी है। तो हमारा लॉस डिस्ट्रीब्यूशन हो गया यूनिफॉर्म ए कॉमा बी। हम वही फंक्शंस को डिस्कस करेंगे जिनका सीडीएफ पॉसिबल है, क्योंकि सीडीएफ नहीं निकलेगा तो प्रोबेबिलिटी कैसे निकालोगे लॉस की। तो उन्हीं फंक्शंस को डिस्कस कर रहे हैं जिनका सीडीएफ पॉसिबल है। तो जैसे कि यूनिफॉर्म का सीडीएफ पॉसिबल है x minus a upon where x is between a and b. तो हमारे को इसका सीडीएफ पॉसिबल है, इसलिए हम इसकी बात कर रहे हैं, ठीक। इसमें यूनिफॉर्म पहला हो गया आपका। दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन हो गया आपका एक्सपोनेंशियल। यहाँ पर एक्सपोनेंशियल काफी इंपॉर्टेंट है। अगर मैं किसी एक बच्चे के लॉस की बात कर रहा हूं, इंडिविजुअल लॉस की बात कर रहा हूं, तो एक्सपोनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन है ना। और एक बच्चे का पूरे साल के लॉस की बात कर रहा हूं, तो एक साल में तो वो दो एक से ज्यादा क्लेम भी कर सकता है, तो then we can talk about gamma distribution, ठीक है। तो पहले एक्सपोनेंशियल की बात करते हैं। Large amount of loss in less quantity. तो हमारे एक्सपोनेंशियल का फंक्शन क्या है बेटा? एक्सपोनेंशियल। राघव तो, तो भूल गया होगा भाई, है ना, इतने दिनों से नहीं टच में है इसके, है ना, थोड़ा बहुत। ये पीडीएफ है, तो what is the CDF of exponential बेटा? ई की पावर माइनस लैम्डा एक्स। और सर्वाइवल फंक्शन क्या होगा बेटा इसका? ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ये डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक्सपोनेंशियल पे अभी एक ज्ञान और देता हूं आपको, आगे लिखो, लिखो पहले, जिसने नहीं लिखा हुआ या दोबारा लिख लो, बार बार पीछे नहीं जाना पड़ेगा आपको। एक एक्सपोनेंशियल में वर्ड आता है बेटा डबल एक्सपोनेंशियल, ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा as far as C S two is concerned. Double exponential distribution, इसको हम लोग लैपलेस या डबल एक्सपोनेंशियल दोनों ही बोलते हैं। हाफ ई की power minus mod x where x belongs to the real number line. इसको डबल एक्सपोनेंशियल कैसे लिखते हैं, देखें जरा ध्यान से। इसको ऐसे कर सकता हूं, अगर x नेगेटिव होगा तो मॉड x की डेफिनेशन क्या होती है बेटा? Minus x when x is negative, right? X when x is, तो x लेस नेगेटिव है तो माइनस माइनस प्लस हुआ ना मेरे बेटा, और x पॉजिटिव तो, तो दिस इज डबल एक्सपोनेंशियल। पता क्या होगा, वानी कैसे पहचानते हैं इसको? अगर इसका कोफिशिएंट वन है तो यहां हाफ है, यहां हाफ होगा तो यहां क्या होगा? वन बाई फोर, यहां वन बाई फोर होगा तो यहां वन बाई एट, उसका हाफ ही होगा हमेशा। नहीं समझे, वन का हाफ हाफ हो गया ना, तो वन बाई टू होगा तो वन बाई फोर, ऐसे करके आएगा हमेशा फंक्शन। तो दिस इज डबल एक्सपोनेंशियल। अगर आप इसका ग्राफ देखें तो हमारा जो एफ ऑफ एक्स होता है it is always above the x axis. तो ये हमारा फंक्शन है भाई, यहां पर ये फंक्शन है, दिस इज हाफ ई की power x and this is half e की पावर माइनस एक्स। अगर हम लॉस की बात करेंगे तो इसी रीजन में आएगा ना भाई, लॉस जीरो से इन्फिनिटी होता है बेटा, तो हम ये तो काम ही नहीं आएगा हमारे तब, तो तब किसमें कन्वर्ट हो जाएगा ये? एक्सपोनेंशियल। बताओ राइट हैंड साइड वाला एक्सपोनेंशियल है कि नहीं है बताओ। हाँ, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए इस, इस कोर्स के अंदर। लिख लीजिए प्लीज इसको। हम्म, एक्सपोनेंशियल ही चल रहा है अभी भी। अब बोर्ड पे देखें सारे बच्चे please, this is f of x e की power x minus theta where x is greater than theta. Which distribution is this? This is again exponential students. See how let, let y is equal to what? So what is f of y? And y is, now you want to find the mean of x. You want to find the mean of, please tell me what is expectation of y. Lambda क्या है इसमें? 1 ना? तो what is y is? अरे बोल भाई। So it is expectation of x minus theta. What is expectation of x? देखो उसका एक मीन आ गया। <laughs> अरे ठीक, ये कैसे है? वैसे तो ट्रांसफॉर्मेशन किया मैंने, पर lack of memory property, lack of memory property कहती है अगर आपने 10 मिनट इंतजार किया और मैं नहीं आया तो आप सोचते हो चलो 5 मिनट और कर लूं, तो जो नया इंतजार होता है वो फ्रेश एक्सपोनेंशियल ही होता है, पहले 10 मिनट को आप भूल जाते हैं। याद है आपको कुछ? Similarly if you want to find variance of y, this is also 1, but variance of x minus theta, so variance of x plus 0 is equal to 1, तो वेरिएंस सेम रहेगा। शिफ्टिंग करने से वेरिएंस चेंज नहीं होता है। अरे ठीक है बेटा, तो इस तरह के डिस्ट्रीब्यूशन को हमेशा क्या मान लेना है आपने? एक्सपोनेंशियल। अरे क्लियर हो गया ये बात? तो दिस इज आल्सो एक्सपोनेंशियल बेटा, और ये ट्रांसफॉर्मेशन इसीलिए सीखी थी CS वन में आप। हम्म, next is gamma distribution with parameter alpha and lambda. सबको पता ही है ये बात, तो पीडीएफ भी पता है सबको इसका। लैम्डा की power alpha, gamma alpha, alpha minus one, e की power minus lambda x, x greater than zero. तो गामा का सीडीएफ की इंपॉर्टेंट बात है। गामा और क्या खास बात है गामा में, मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, प्लीज बोर्ड पे देखिएगा बहुत ध्यान से।
ये गामा का पीडीएफ है, this is PDF of gamma, मतलब गामा का पीडीएफ का फंक्शन है। ये एक्सपोनेंशियल का है लाल वाला। दोनों में, दोनों में फर्क क्या है बोले तो गामा का पीडीएफ है ये और ये एक्सपोनेंशियल का पीडीएफ है। क्या फर्क है दोनों में? फोटो देख के बताओ, दोनों पॉजिटिवली स्क्यूड है, ये तो सिमिलैरिटी हो गई। फर्क है दोनों में एक ही बात का कि गामा का मॉड क्या होता है, अल्फा माइनस वन बाय गामा का मीन क्या होता है। तो गामा का मॉड ये रहा देखो, और कुड बी पॉसिबल कि मीन यहां कोई होगा, वेयर एक्सपोनेंशियल का मॉड एग्जिस्ट ही नहीं करता है। एक्सपोनेंशियल का मॉड एग्जिस्ट, आप खुद बताओ सच्चाई में कि प्रैक्टिकल लाइफ में एक्सपोनेंशियल ज्यादा यहाँ काम आएगा गामा। आपको ही पता है कि अगर 2000 रुपये तक का एक्सीडेंट हुआ है गाड़ी में तो आप क्लेम करने नहीं जाओगे, तो इंश्योरेंस ऑफिस में शुरू के कुछ क्लेम्स बहुत कम क्वांटिटी में होंगे कि नहीं होंगे। फिर आपने डिसाइड किया पाँच से पंद्रह के बीच में होगा तो मैं जरूर जाऊंगा, पाँच से पचास होगा तो भी जाऊंगा, तो उसमें जाएंगे ना। हाँ जी बेटा, और जो लाखों के क्लेम होंगे वो बहुत कम होंगे कि नहीं होंगे। तो प्रैक्टिकली जो येलो वाला डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें मॉड भी एग्जिस्ट करता है कि बहुत सारे लोग हैं जो दस हजार रुपया क्लेम करेंगे, बहुत सारे हैं, वेरेज एक्सपोनेंशियल में तो मॉड एग्जिस्ट करता ही नहीं है। पर समझ में आ गया दोनों के अंदर? हाँ, तो अगर हमें क्लेम्स की बात करनी है तो उसके केसेस में गामा को ही प्रेफर ज्यादा किया जाएगा एज कंपेयर टू एक्सपोनेंशियल, ठीक, क्योंकि उसका मॉड एग्जिस्ट करता है। और सीडीएफ, गामा का सीडीएफ कौन बताएगा बेटा? काई स्क्वायर बताएगा ना। गामा का सीडीएफ कौन बताएगा? काई स्क्वायर, कि टू लैम्डा एक्स फॉलो करता है कौन सा distribution? Chi square two. Chi square भी पॉजिटिवली स्क्यूड है, उसका भी मॉड एग्जिस्ट करता है, ठीक है, लिख लीजिए प्लीज ये। गामा के बाद नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन सबको पता है, ये बहुत ही काम का है। X follows normal mu comma sigma square, है ना। इसकी क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी कौन बताता है बेटा? Standard normal.
तो standard normal distribution use to find the cumulative probability for gamma और normal distribution which is x minus p n zero one. And then we have log normal distribution. इस पे इस बार क्वेश्चन थे लॉग नॉर्मल पे, हर बार ही रहता है वैसे लॉग नॉर्मल पे। लॉग नॉर्मल थोड़ा यहाँ पर फेवरेट है with parameter mu and sigma square. अगर आपसे प्रोबेबिलिटी मांगता है तो x is less than a मांगेगा, तो इस x को पहले लॉग कर दो आप। अब लॉग x करने से क्या होगा, ये नॉर्मल हो जाएगा। अब ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, नॉर्मल हो गया तो अब इसको क्या कर सकते हैं हम लोग बताओ, स्टैंडर्ड नॉर्मल कर सकते हैं ना बेटा। तो आपके पास प्रोबेबिलिटी आ जाएगी z is less than something की, कुछ किसी चीज की। तो अगर आपके पास लॉग नॉर्मल का क्वेश्चन है, उसमें लॉग एक्स लगाओ नॉर्मल हो जाएगा, और लॉग एक्स को उसके मीन से माइनस करो, स्टैंडर्ड डिविएशन से डिवाइड क्या हो जाता है बेटा। और जो लॉग नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसका मीन म्यू नहीं होता, उसका मीन होता है ये। तो पीछे जो मैंने डिस्ट्रीब्यूशंस पढ़ाए हैं उसमें से लॉग नॉर्मल से जो मैच करता हुआ डिस्ट्रीब्यूशन है वो गामा है या काई स्क्वायर है, क्योंकि लॉग नॉर्मल का भी मॉड एग्जिस्ट करता है। तो लॉग नॉर्मल किस लिए काम आता है, बोर्ड पे देखो, ये है लॉग नॉर्मल का कर्व। क्या टेल थिक हो गई ना, देखो थोड़ी सी, हाँ जी बेटा, क्या इसका भी मॉड आ रहा है कि नहीं आ रहा, देखो आ रहा है ना, पॉजिटिवली स्क्यूड है। तो पीछे वाले डिस्ट्रीब्यूशन में से गामा इससे मैच कर रहा था कि नहीं कर रहा था, जबकि नॉर्मल कैसा होता है, नॉर्मल याद है वानी, सिमेट्रिक ना, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी, लॉग नॉर्मल की रेंज होती है जीरो से कहां तक, इन्फिनिटी, ये है, ठीक। और अगर स्टैंडर्ड नॉर्मल की बात करें तो ये हो जाएगा, तो ये एन जीरो वन होगा, जिसका मीन जीरो है, वेरिएंस वन है, इसका मीन म्यू है। नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा दिमाग का काम बताता हूं आपको। देखो अभी आपने सबने बीटा डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ा हुआ है, x follows beta A B, आपने उसका फंक्शन भी पढ़ा हुआ है, one upon beta A B, x की power a minus one, one minus x की power b minus one, where x is between zero से वन। इसकी ये शेप होती है, कहीं पे भी ले लो, जीरो से वन है तो ये ऐसी सी शेप है इसकी भी फंक्शन। अब लेकिन इसका सीडीएफ नहीं होता है, तो मुझे तो वो डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए जिनका सीडीएफ डज नॉट एग्जिस्ट, जिसका सीडीएफ एग्जिस्ट करना चाहिए। तो अगर बीटा का क्वेश्चन आ जाए तो बीटा को से ना सॉल्व करके उसको किससे सॉल्व करना चाहिए बताओ? कौन सा ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन है जिसकी रेंज जीरो से वन में है? जीरो से वन रेंज उसकी माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी है बेटा। अरे यूनिफॉर्म नहीं है क्या? बोलो बेटा। यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन अगर मैं लेता हूं तो क्या बताओ बीटा का मैक्सिमम एरिया इसके अंदर आ रहा है कि नहीं आ रहा? बताओ। कुछ फालतू भी आ रहा है पर मैक्सिमम एरिया बीटा का आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो जब भी बीटा की क्यूमुलेटिव लॉस की बात हो तो बीटा की जगह किसका यूज किया जा सकता है? यूनिफॉर्म का। सीडीएफ क्या होगा? एक्स। एक्स किसके बीच में? जीरो से, अरे है ना। तो हम कई बार हमें डिस्ट्रीब्यूशन तो दे दिया होता है पर उस डिस्ट्रीब्यूशन का हमें रोल समझ में नहीं आ रहा होता, तो हमें एक उस जैसा, उस जैसा सिमिलर शेप या सेम रेंज, सिमिलर शेप या का डिस्ट्रीब्यूशन ढूंढना होता है। तो सेम रेंज का ढूंढ लिया जीरो वन, शेप तो थोड़ा सा हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा ढूंढना, जिसका सीडीएफ पॉसिबल है। जिसका क्या पॉसिबल है बेटा? तो हमने यू जीरो वन सबसे आसान था हमारे लिए, उसका सीडीएफ भी पॉसिबल है। तो क्यों ना इसके लॉसेस को सिमुलेट या निकालने के लिए हम लोग यूनिफॉर्म का इस्तेमाल कर लें इंस्टेड ऑफ बीटा। तो ऐसा भी करते हैं हम लोग, ठीक है, लिख लीजिए बात। हाँ, गामा जीरो से वन नहीं है ना रेंज उसकी, same, same range and similar shape. Pareto distribution, Pareto, तो X follows Pareto with parameter alpha lambda. The PDF of Pareto, ये छाया रहेगा यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर ये। अल्फा लैम्डा भी जीरो से बड़े, इसका CDF one minus lambda upon lambda plus x की पावर अल्फा। मीन वेरिएंस भी लिख लेना, इसके टेबल में दिए हैं, वेरिएंस भी लिख लेना, पता नहीं मुझे याद नहीं आ रहा क्या है। This is also positively skewed. Skewed. इसका भी मॉड एग्जिस्ट करेगा।
Weibull distribution. मैं एक पर्टिकुलर केस लिख रहा हूं इसका। Again this is also positively skewed, this is also positively skewed. Part है, मतलब गामा की वैल्यू टू लेके लिखा है मैंने, क्योंकि यही यूज होता है ज़्यादातर। यहाँ पर गामा होगा ऐसा, तो जनरली यही वाला यूज होता है। तो मैंने जरा जनरल फार्मूला लिखा हुआ है वेबुल का, क्योंकि इसका भी सीडीएफ पॉसिबल है। हम्म, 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 हम्म। इन सब का किसी का एमजीएफ पूछा हुआ है, उसके अंदर ये सारी चीज़ें भी पूछी हुई हैं। तो लॉस डिस्ट्रीब्यूशन चैप्टर के अंदर बेसिकली सारे डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में दोबारा से बताया है, उनका मीन, वेरिएंस, एमजीएफ क्या है, ये सब पूछा हुआ है इसके अंदर, ठीक है। हमारा जो चैप्टर है मेन वो है री इंश्योरेंस बेटा। Reinsurance is the main chapter. तो आ, मैंने आपको बताया यहाँ पर एक होता है पॉलिसी होल्डर और एक होता है इंश्योरर और एक होता है री इंश्योरर। तो पॉलिसी होल्डर अप्रोच करता है इंश्योरर को, क्यों? क्योंकि वो अपना रिस्क मिनिमाइज करना चाहता है। तो पॉलिसी होल्डर इसको प्रीमियम पे करता है इंश्योरर को कि भाई साहब मेरी कार चोरी ना हो जाए तो उसका इंश्योरेंस कर दो आप। तो इंश्योरर क्या करता है, उसके एवज में उसको क्लेम कवर करता है, क्लेम देता है, भाई चोरी हो गई तो मैं दूंगा पैसे तेरे को, एक्सीडेंट हो गया तो मैं पैसे दूंगा, राइट। तो इन पॉलिसी होल्डर का रिस्क कौन मिनिमाइज कर रहा है? इंश्योरर। क्या लेकर के उससे प्रीमियम चार्ज करके। अब री इंश्योरर क्या होता है? अब इंश्योरर को किसी पोर्टफोलियो में, किसी पोर्टफोलियो में रिस्क लग रहा है, तो किसी पोर्टफोलियो में रिस्क लग रहा है तो इंश्योरर किसको अप्रोच कर रहा है कि मैं आपको जो मैंने प्रीमियम लिया था उसका कुछ हिस्सा मैं आपको दे रहा हूं। उसके एवज में वो पूरा क्लेम नहीं शेयर करता है, पार्ट ऑफ क्लेम, राइट। जैसे कि उसने हाउस इंश्योरेंस किया हुआ है, जनरल इंश्योरेंस का पार्ट होता है, शॉर्ट टर्म होता है, पांच साल का इंश्योरेंस होता है। उसको लगा कि द्वारका जो है जोन फाइव में आ गया अर्थक्वेक के, और चांसेस हैं कि अर्थक्वेक आ सकता है। तो जितने भी घरों का उसने इंश्योरेंस कर रखा होता है, एक पोर्टफोलियो बना लेता है। उस पोर्टफोलियो के लिए बात करने जाता है री इंश्योरर के पास कि भाई साहब अगर कोई भी क्लेम एक करोड़ रुपए से ऊपर का आ जाए तो आप मेरे साथ हिस्सेदारी कर लेना, मैं आपको जो प्रीमियम चार्ज किया कुछ हिस्सा शेयर करता हूँ, या whatever they have some relation. तो मतलब इन ऑल इंश्योरर क्या करना चाहता है, अपना रिस्क मिनिमाइज करना चाहता है। जैसे हमारे देश में कंपनीज हैं, Swiss Re, it's a reinsurance company, Munich Re, GIC Re, ऐसे कंपनीज हैं जो री इंश्योरेंस कंपनीज हैं, जो री इंश्योर करती हैं इंश्योरेंस को। तो reinsurance is also a big product, right. तो कंपनी है देखो ना, सिर्फ आर ई लगा हुआ सब पे, Swiss Re, Munich Re, GIC Re, ऐसी और भी होंगी, मेरे को तीन नाम याद है अभी, right. So part of claim, तो ये आपस में इनका रिश्ता है। तो एक्स हमने नोटेशन दे दी क्लेम फ्रॉम पॉलिसी होल्डर, जो पॉलिसी होल्डर पैसा मांग रहा है उसको हमने एक्स बोल दिया और वाई बोल दिया claim covered, claim covered by the insurer. Insurer क्या कवर कर रहा है। जेड भी बोल दिया claim covered, claim covered by the reinsurer. तो मान लो पॉलिसी होल्डर को एक्स मिलना है, तो ये आपस में कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे वो एक्स को अमाउंट को, that is Y plus E. Y is the claim covered by insurer, Z is the claim covered by reinsurer. So what is the aim of the chapter? Our aim is, aim is to discuss the distribution of, aim is to, uh, to discuss the distribution of claims between insurer and reinsurer. तो क्लेम डिस्ट्रीब्यूशन डिस्कस करेंगे हम। एम है इस चैप्टर का कि कैसे इंश्योरर और री इंश्योरर जो भी क्लेम अमाउंट पॉलिसी होल्डर मांग रहा है एक्स, उसको वह कैसे बांट रहे हैं, कैसे डिस्ट्रीब्यूट करके दे रहे हैं। इस चैप्टर का ये एम है। इस चैप्टर का ये एम नहीं है कि इंश्योरर को कितना पैसा मिलेगा तो वो देगा, ऐसी बात प्री-, पैसे प्रीमियम की चर्चा नहीं है इसमें। इसमें सिर्फ क्लेम्स की चर्चा है कि वो किस किस तरीके से क्लेम्स को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, अपना अपना रिस्क कैसे कवर कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकता है, जैसे इंश्योरर अपना रिस्क कैसे मिनिमाइज कर सकता है। तो वेज एंड मींस बताए गए हैं हमारे को चैप्टर के अंदर कि वो कैसे अपना क्लेम्स को क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। अरे एम क्लियर हो गया चैप्टर का ना। It is not about the premiums, वो ये नहीं डिस्कस कर रहा है यहाँ पर कि मैं इतना प्रीमियम दूँगा वगैरह वगैरह, ठीक है, बस वो क्लेम्स की बात हो रही है। तो पॉलिसी होल्डर, इंश्योरर, री इंश्योरर, ये सारे क्लेम्स आपस में कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, इस बारे में पूरे चैप्टर के अंदर चर्चा है। हो गया?
तो देखिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं नो री इंश्योरेंस। इसका मतलब है, नो री इंश्योरेंस का मतलब है यहां पर insurer is not considering, considering taking reinsurance. Insurance कह रहा है भाई मुझे री इंश्योरेंस नहीं चाहिए। तो नहीं चाहिए, क्यों नहीं चाहिए बताओ उसको? क्योंकि उसको रिस्क नहीं लग रहा। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे क्लेम डिस्ट्रीब्यूशन। जब भी कोई क्वेश्चन भी आप स्टार्ट करोगे, you will discuss the claim distribution. So see, insurer will pay what? The X, yes और not? What is Y? What is Y? Vani, what is Y? Claim, claim covered. हाँ, Y is the claim covered by insurer, and what is X? Claim from policy holder. ठीक, तो Y will be same as what? X. और आया थोड़ी क्लेम एडवांस में थोड़ी आता है। जब आप इंश्योरेंस कराने जाते हो उसके बाद में तो क्लेम आएगा। First you pay the premium and then claims come. तो एक्सपेक्टेड क्लेम, तो जो भी हम बात कर रहे हैं, we talk about the word expected claim. Claim तो expected claim covered by insurer is same as expectation of X, yes और नॉट? अब एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स, एक्स तो लॉस डिस्ट्रीब्यूशन है, रेंज क्या होगी एक्स की? जीरो से, तो X into F of X, right? तो जो ये एफ ऑफ एक्स है लॉस डिस्ट्रीब्यूशन है। ये लॉस डिस्ट्रीब्यूशन कौन से हो सकते हैं जो आपने अभी थोड़ी देर पहले पढ़े थे? वो सारे डिस्ट्रीब्यूशन जिनका सीडीएफ पॉसिबल है, वो उनमें से कोई भी हो सकता है लॉस डिस्ट्रीब्यूशन। अरे क्लियर हो गया कि नहीं? हाँ, तो एक्सपेक्टेड क्लेम, तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि वो कैसे डिस्कस करेंगे और कौन कितना देगा। तो इस सिचुएशन में कोई इंश्योरेंस नहीं था, तो एक्सपेक्टेड क्लेम निकालना था, तो हमने निकाल लिया, देखो आराम से। तो वेरिएंस निकालना होता तो एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई स्क्वायर निकालते ना बेटा। तो अगर वेरिएंस चाहिए होता तो क्या करते हैं यहाँ पर वाई से, Y square which is expectation of, which is again X की रेंज जीरो से इन्फिनिटी इनटू द लॉस फंक्शन। और ये भी जरूरत नहीं होती, शायद हमें, अ, डिस्ट्रीब्यूशन का मीन वेरिएंस पता ही होता है, फास्टर मेथड तो वही है, नहीं भाई फास्टर मेथड क्या है? By remembering the mean and variance of the distribution instead of finding it. और देखिए प्लीज, राइट। हम्म, अब री इंश्योरेंस, अब शुरू होते हैं। अब इंश्योरर चाहता है री इंश्योरेंस लेना, तो किस किस तरह के री इंश्योरेंस अवेलेबल है उसके पास? वो आएगा यहाँ, यही आएगा, proportional reinsurance, excess of loss reinsurance. ये दो तरह के री इंश्योरेंस अरेंजमेंट अवेलेबल हैं उसके पास। तो पहला डिस्कस करते हैं प्रोपोर्शनल, प्रोपोर्शनल री इंश्योरेंस। कहता है in this case, in this case both insurer and reinsurer, both insurer and reinsurer cover a fixed, a fixed proportion on all claims irrespective of claim size, irrespective of the claim size, claim size जो मर्जी हो, and that fixed proportion, and that fixed proportion is called retained proportion, retained proportion. तो कहता है प्रोपोर्शन इंश्योरेंस मतलब कोटा शेयर, इसको प्रोपोर्शन के साथ साथ वर्ड एक और दे सकते हैं आप, quota share. In this a fixed proportion is covered by both insurer and reinsurer, and that proportion is called as retained proportion, we call it as alpha, and the value of alpha lies between 0 and 1. So claim distribution, सबसे पहले चर्चा हो रही है क्लेम के डिस्ट्रीब्यूशन की, मैंने बताया था यही चर्चा करनी। तो Y will pay alpha amount of X. So alpha is the word retained. Why the word retained is used? Because insurer अपने पास रख लेगा, वो बाकी किसको भेज देगा? तो क्या अमाउंट भेजेगा इंश्योरर को? 1 माइनस अल्फा। अगर अल्फा रिटेन करेगा तो 1 माइनस अल्फा भेज देगा। तो claim distribution for the reinsurer is what? तो क्या क्लेम डिस्ट्रीब्यूशन समझ में आ गया बेटा, क्या होगा? Irrespective of the claim size, वो कह रहा है क्लेम साइज चाहे जो मर्जी हो, बोर्ड पे देखो, irrespective of the claim size, जो मर्जी क्लेम साइज हो हमारे पास, उससे फर्क नहीं पड़ता है।
हर क्लेम का एक फिक्स प्रोपोर्शन, ये, ये वाला हिस्सा, दिस इज येलो वाला हिस्सा, this is covered by the reinsurer irrespective of the, irrespective of the claim size. So this is covered by Z and this is by Y, this is Y, this is Z. अरे आ रहा है समझ में? तो एक फिक्स प्रोपोर्शन परसेंटेज दे रहा है वो कि भाई ये कवर करेगा इंश्योरर और ये कवर करेगा कौन? हाँ, on all claims, on all claims. यहाँ वर्ड भी ध्यान रखना प्लीज, ये ऑन ऑल क्लेम्स वर्ड आ रहा है कि नहीं आ रहा, सभी क्लेम्स पे, irrespective of the claim size. अच्छा अभी क्लेम आया नहीं आएगा, so then we talk expected claim covered by insurer is alpha times expectation of X. Expected claim covered by reinsurer which is 1 minus alpha times expectation of X. Correct बच्चों? एंड मीन किस डिस्ट्रीब्यूशन का आएगा? लॉस फंक्शन जो भी होगा हमारा उसका मीन आएगा वहां पर। लिखना example, losses follows uniform distribution, U 0 से 10,000, यूनिफॉर्म की रेंज ए से बी होती है ना बेटा, 0 से 10,000। A proportional reinsurance arrangement is in force with the retained proportion 75%. So what is alpha is 0.75. Alpha कितना हो गया बेटा? Find the expected claim covered by both insurer and reinsurer on all claims. So as I said, the loss distribution is uniform with mean 5000, A plus B by 2, right beta? And the claim distribution, Y will pay alpha amount of X. So the expected claim covered be 0.75 of expectation of X. तो 0.75 of 5000 कितना हुआ बेटा? 37, and reinsurer will pay 1 minus alpha amount of X, 0.25 of X, which is 0.25 into 5000, which is what? 1250. अरे क्लियर है ना? एग्जाम्पल 2 लिखो। हाँ कोई बात नहीं। Losses follows exponential distribution with mean 1000. A proportional reinsurance arrangement is in force with the retained proportion is 80%. Find the expected claim covered by both insurer and reinsurer. हो गया एग्जाम्पल 2 कर लिया वानी, इजी था ना ये तो। ये हो गया प्रोपोर्शनल रीइंश्योरेंस अरेंजमेंट। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा एक्सेस ऑफ लॉस, एक्सओएल।
Excess of loss reinsurance arrangement. Arrangement. इसमें पहला है आपका अनलिमिटेड एक्सेस, अनलिमिटेड एक्सेस, ये लॉस की रेंज है जीरो से इन्फिनिटी। ये यहाँ पर एम है, एम, इसको बोलते हैं retention limit. These losses are covered by reinsurer and this is covered by insurer. Retention limit से पहले, है ना। तो retention limit could be, say I take an example of 1000, M is 1000, ठीक। तो इन 1000 से ऊपर जो भी क्लेम आएगा कौन कवर करेगा? तो अनलिमिटेड एक्सेस, लिमिट नहीं है उसकी कोई अपर, तो इसलिए वर्ड क्या बोला गया बेटा इसको? अनलिमिटेड। पहले ड्रॉ करो, कुछ लिखवाना मुझे। In this case reinsurer will cover in excess of M on all claims irrespective of the claim size. Reinsurer will cover in excess of M on all claims. Please underline the word on all claims. Again the word retention is used. Retention limit. ये किसके लिए यूज हुई रिटेंशन वर्ड? रिटेंशन M तो है, रिटेंशन लिमिट है वो तो, पर ये इंश्योरर या रीइंश्योरेंस में से किसके लिए यूज है वर्ड रिटेंशन? क्लेम किसके पास जाता है पहले? इंश्योरर। तो इंश्योरर अपने पास रिटेन कर लेगा ना, कहां तक? हजार रुपए तक। उसके ऊपर के किसको देगा? तो retention word is use for insurer. अरे ठीक है नहीं बेटा, क्योंकि क्लेम तो किसके पास जाता है? इंश्योरर के पास, वही तो आगे इंश्योरर का हिस्सा भेजेगा उसको। ओके, तो पहले रुपयों में बात कर लेते हैं। क्लेम डिस्ट्रीब्यूशन, सबसे पहले क्लेम डिस्ट्रीब्यूशन लिखना आ गया तो काम हो गया आपका। So why in this case अगर 500 रुपए क्लेम है कौन देगा? 700, 900, 1500, 1000 रुपए देगा इंश्योरर और 500 रुपए 1200। हाँ, 1000 इंश्योरर देगा, 200 कौन देगा? तो if the claim is less than 1000, how much insurer will pay the claim amount? Yes, अरे जो भी क्लेम अमाउंट होगा 200, 500, 700 जो भी होगा। If the claim amount is more than 1000 तो इंश्योरर कितना पे करेगा?
अगर पंद्रह सौ क्लेम है इंश्योरर कितना देगा? हजार। पच्चीस सौ का कितना देगा इंश्योरर? हजार। पांच हजार का है तो कितना देगा इंश्योरर? तो क्या आएगा यहां पर वैल्यू? एक्स हजार आएगा ना बेटा। अगर क्लेम हजार से बड़ा है तो इंश्योरर तो हजार ही देगा ना मैक्सिमम। नहीं समझे? ये हजार है बेटा, ये वैल्यू, ये वैल्यू हजार है। नहीं समझे अभी भी? अच्छा जी समझ गए तो फिर चलो री इंश्योरर का बताओ। अगर क्लेम हजार रुपए से कम है तो कि, कितना देगा इंश्योरर? जीरो देगा ना, कुछ ना कुछ तो जीरो देगा। जीरो मतलब वो इन्वॉल्व है उसमें, उसको खबर है उसकी। और अगर क्लेम हजार से ज्यादा है तो कितना देगा? हाँ, क्योंकि जो री इंश्योरर का शेयर है हजार रुपए मैक्सिमम, उसको माइनस कर दो इसमें से। अरे क्लियर हो गई बात? तो इस तरह से हम बना सकते हैं इसको। तो ये इंश्योरर का क्लेम डिस्ट्रीब्यूशन है, वो किसका है? तो क्या इसको ऐसे लिखा जा सकता है, insurer will pay minimum of या maximum of X and thousand, yes और नॉट? बोलो एक्स, कोई अमाउंट बोलो, एक्स, एक्स कुछ भी अमाउंट बोलो, पांच सौ, तो पांच सौ हजार में से क्या देगा वो? पांच सौ। और कोई अमाउंट बोलो, पांच हजार बोल दिया मैंने एक्स, तो पांच हजार हजार में से क्या देगा? <laughs> तो इसको ऐसे बोला जाता है ना, insurer will pay minimum of X and thousand. अरे पंद्रह सौ बोलो एक्स को, अब बताओ इंश्योरर कितना देगा? ऐसे बोलना भी ठीक है कि नहीं है? और reinsurer will pay maximum of zero and X, कोई भी अमाउंट बोलो, पांच सौ रुपये बोलो एक्स, बताओ कितना देगा? सात सौ बोलो एक्स, पंद्रह सौ बोलो एक्स। समझ में आ रहा है ना बेटा? तो इसको ऐसे और ऐसे भी बोला जा सकता है। आप एक्स की वैल्यू डालो, आपका आप जवाब अपने आप मिलेगा आपको। और आपको इसका मीन वेरिएंस निकालना दिखाना है बस। दोबारा से देखो बोर्ड पे एक बार और। ये इन्फिनिटी है, ये जीरो है, ये एम है, इससे ऊपर का सारा हिस्सा it is covered by reinsurer, this is by insurer. So Y will pay, if the X is less than M he'll pay X, and if x, X is greater than equal to M he'll pay what? तो expected claim covered by insurer is zero से M, X less than M मतलब जीरो से क्या पे कर रहा है उसमें एक्स, प्लस एम से इन्फिनिटी क्या पे कर रहा है उसमें? अरे देखो ना, एम से इन्फिनिटी में क्या पे कर रहा है, एम। क्लियर है ना ये बात बेटा? ऐसे ही अगर मैं जेड की बात करूं, if the claim is less than M, he'll pay what? If the claim is more than M, he'll pay what? So in that case, expected claim covered by reinsurer will be what? सिर्फ यही वाला हिस्सा आएगा कि नहीं आएगा बताओ? हम्म, तो इसको भी ऐसे लिख के दिखाता हूं जैसे ये फॉर्म में आया है। देखो कैसे, इसमें मैंने क्या किया, कुछ ऐड सब्ट्रैक्ट किया ताकि वो फॉर्म आ जाए, इजी फॉर्म, इजी वाली फॉर्म। प्लस एम से इन्फिनिटी प्लस एम से infinity x f x d x minus m से infinity x f x d x, और प्लस हमारे पास क्या था यहाँ पर, एम से इन्फिनिटी एम। बताओ इन दोनों को जोड़ो क्या बनेगा बताओ। अरे जीरो से इन्फिनिटी हो जाएगा ना, जीरो से एम, एम से इन्फिनिटी को जीरो से इन्फिनिटी बोल सकता हूं ना, वहां से माइनस कॉमन लो, क्या बचा अंदर वो बोलो बच्चों। हम्म, तो क्या मैं इस वाले को एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स बोल सकता हूं और इस वाले को एक्सपेक्टेशन ऑफ जेड बोल सकता हूं, और ये मैं क्या निकाल रहा था, एक्सपेक्टेशन ऑफ, तो expected claim covered by insurer is the expected claim from policy holder minus whose share, reinsurer. कायदे में तो यही होना चाहिए ना। अरे फॉर्मूला मैच कर दिया, तो ओरिजिनल लॉस में से किसका हिस्सा माइनस कर दो आप, री इंश्योरर का, तो इंश्योरर का आ जाएगा ना भाई। सिर्फ कुछ ऐड सब्ट्रैक्ट करके फॉर्मूला एडजस्ट किया है ऐसे कि एक्सपेक्टेशन ऑफ जेड आ जाए।